Hello guys, wealth express में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज मैं आपके लिए चार Breakout stock लेके आया हूँ जो आप कल कल यानी कि 11 जून 2024 को अगर वो लेवल के आसपास मिलते हो तो आप उसमें एंट्री कर सकते हो। तो उससे पहले गाइस अपने कल का जो ट्रेड दिए थे उसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। पहला stock था बर्जर पेंट, जो क्लियर कट क्या बोला था कि 486 के ऊपर बाय करना है, उसके बाद stock ऊपर भी गया, 492 के आसपास क्लोज दिया है, तो stock ने अच्छी रैली दिखाई। एच डी एफ सी लाइफ भी अपने प्रेडिक्शन के हिसाब से 565 के ऊपर गया, 569 चल रहा है, वो भी stock ने अच्छी रैली दिखाई। पीडीलाइट इकतीस सौ पैंसठ के ऊपर बाय बोला था, stock इकतीस सौ पचहत्तर चल रहा है, तो वो भी अच्छा जा रहा है। एल टी I am में क्या हुआ था, एल टी आई माइंडट्री में क्लियर कट बोला था कि stock को गिरने देना है तो 4900 के आसपास बाय करना है, तो वहाँ पे stock गिरा भी था, तो वहाँ पे अपना बाइंग हुआ, 4903 बाइंग के आसपास चल रहा है, तो वो भी रनिंग है। और अपोलो हॉस्पिटल में क्या था, बाइंग लेवल 6090 का था, जो आज हाई मारा ही नहीं, इसलिए नॉट एक्टिव लिखा है। तो ये कल का परफॉर्मेंस हो गया। और अभी गाइस अपने चलेंगे जो 11 तारीख को जो अच्छे रैली दिखा सकते हैं, उससे पहले करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाके आपको Telegram चैनल ज्वाइन करके रखना है, यहाँ पे आपको सारी अपडेट मिलती रहेगी। अभी अपने चलेंगे पहला stock जो कल अच्छी रैली दिखा सकता है, उसमें पहला stock का नाम रहेगा granules. Granules इंडिया में क्या हो सकता है, यहाँ पे देखोगे तो stock का नाम है, डेली चार्ट के ऊपर अपने क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे। तो गाइज अगर आपको एनालिसिस सही लगता हो, वीडियो में जो चार्ट एनालिसिस समझाता हूँ अगर आपको समझ में आता हो तो आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, उससे क्या होगा मुझे मोटिवेशन मिलेगा, तो और अच्छे अच्छे कंटेंट आपके लिए लेके आता रहूँगा। तो अभी के अभी गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक करो। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, क्लियर कट आपको क्या दिख रहा है, सप्लाई जोन। आपने देखा होगा अपने मेजोरिटी जितने भी वीडियोज होते हैं उसमें सप्लाई जोन पे फोकस करते हैं, ट्रेंड लाइन पे फोकस करते हैं, और तीसरा होता है ट्रेंड रिवर्सल पे, और ये पैटर्न बहुत अच्छे से काम करती है। तो यहाँ पे आपने देखा होगा stock का सप्लाई जोन था, stock गिरा नीचे आया, अभी भी देखोगे तो stock दो दिन से सप्लाई जोन के अंदर ही क्लोज दे रहा है, तो ये अच्छा साइन है। stock या तो ऊपर से नीचे यहाँ से जा सकता है या तो ऊपर जाएगा। तो अभी अपने एक वेट एंड वॉच करेंगे, कल के दिन में पता चल जाएगा कि stock ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है, तो अपने इसको स्टॉप लॉस बना देंगे या अपना बाइंग लेवल। तो कल stock दोनों के बीच में अगर यहाँ पे ओपन होता है और ऊपर का लेवल पहले ब्रेकआउट देता है तो stock में बहुत बड़ी रैली आ सकती है और ये आपका फाइनल स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो granules में अभी कुछ नहीं करना, वेट एंड वॉच करना है। 473 के आसपास चल रहा है, तो लुक्स गुड अबव 486। जैसे ही 486 के ऊपर जाएगा तब आपको पोजीशन बनानी है with stop loss of 469। Up side में 505 के टारगेट एक से तीन दिन में stock दिखा सकता है। तो पहला stock हो गया ग्रेन्यूल जो बाय करना है, लेकिन वेट एंड वॉच करना है। देखो गाइस, stock मार्केट में आपको सही लेवल पे बाय करना बहुत ज़रूरी है। आपको ईगल की तरह बैठे रहना पड़ेगा और सही लेवल आएगा तभी आपको एंट्री करनी है। ऐसा नहीं कि कोई भी लेवल पे आपने बाय कर लिया, वहाँ पे आप बाय करोगे कोई भी लेवल पे तो आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, वो आपको ध्यान में रखना है। अभी अपना दूसरा stock है jubliffood.
JublFOOD एक ऐसा stock है और वीडियो के लास्ट में गाइज मैं आपको ऐसा सेक्टर बताऊंगा जो वो सेक्टर के सारे stock में अभी अच्छी मूवमेंट आ रही है, तो वो बोल सकते हो सेक्टर ऑफ द मंथ बोल सकते हो, जिसमें बहुत तगड़ी रैली आ सकती है आने वाले एक महीने के लिए। तो वो सेक्टर का भी एक stock बताऊंगा, तो आपको वीडियो पूरा देखना है। तो यहाँ पे जुबिलेंट फूड में क्या हो सकता है, डेली चार्ट के ऊपर आपको क्लियर कट क्या दिख रहा है, stock का सपोर्ट दिख रहा है, सपोर्ट ब्रेकडाउन हो गया, रिजेक्शन आया, फिर से रिजेक्शन आया, फिर से यहाँ पे देखोगे तो stock का रिजेक्शन है और फाइनली आप इसको Breakout कैंडल बोलोगे। बड़ी सी जो कैंडल है उसको अपने Breakout कैंडल बोलेंगे। उसके बाद ये रिटेस्ट कैंडल है, उसके बाद नया लो मारा तो रिटेस्ट कैंडल चेंज हो गई। और आज की कैंडल देखोगे तो इनसाइड बार है, जो भी रिटेस्ट कैंडल का हाई और लो था फ्राइडे का, उसके अंदर ही stock ने ट्रेड किया, यानी कि stock कभी भी डिसीजन नहीं ले पा रहा कि stock को ऊपर जाना है कि नीचे जाना है। लेकिन अपने को क्लियर कट यहाँ पे ब्रेकआउट ऊपर की साइड दिया है तो stock भी ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो अभी अपने वेट एंड वॉच करेंगे, रिटेस्ट कैंडल के हाई के ऊपर ही बाई करेंगे, रिटेस्ट कैंडल का लो अपना स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो 523 अभी चल रहा है, तो अभी आपको कुछ नहीं करना, stock को 528 के ऊपर जाएगा तभी बाय करना है, 514 का स्टॉप लॉस लगाना है। अप साइड में 550 के टारगेट एक से तीन दिन में stock दिखा सकता है, वो आपको ध्यान में रखना है। तो ये अपना कौन सा stock हो गया, दूसरा stock हो गया। अभी गाइज मैं आपको तीसरा stock बताऊंगा जिसमें अच्छी रैली आ सकती है। अभी गाइज तीसरे stock का नाम रहेगा bectorfood. bectorfood एक ऐसा stock है जिसने स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड स्टार्ट कर दिया है, लेकिन अभी stock थोड़ा महंगा मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे देखोगे तो stock का सप्लाई जो था, यहाँ से stock में गिरावट आई, उसके बाद फिर से stock ऊपर गया, फिर से गिरा, फिर से ऊपर गया, गिरा और फाइनली उसने ब्रेकआउट देके ऊपर चला गया। तो अभी stock ऊपर गया है, लेकिन यहाँ पे बाय करना आपका स्टॉप लॉस फाइनल यहाँ पे आएगा तो थोड़ा सा दूर पड़ेगा। तो आपको करना क्या है, मैंने क्या बोला पहले भी, आपको ईगल की तरह वेट एंड वॉच करना पड़ेगा, अपने लेवल पे stock को आने देना है तभी अपने एंट्री करेंगे, कोई भी लेवल पे एंट्री नहीं कर लेंगे। मैंने आपको बोला bectorfood अच्छा है तो आपको फोमे में आपके यहाँ पे नहीं लेना, उसकी करेक्ट वैल्यू ये रेंज में आ रही है, करेक्ट यहाँ पे आएगा तब अपने लेंगे, तो उससे अपना क्या होगा, स्टॉप लॉस भी छोटा हो जाएगा और यहाँ से stock बाउंस बैक करने के बहुत हाई चांस है। अगर समझो कि stock ने आपने यहाँ पे ही बाय कर लिया और यहाँ से stock नीचे गिरता जाएगा तो आप पैनिक में आओगे और कहीं ना कहीं गलत डिसीजन लेके यहाँ पे एग्जिट कर दोगे और यहाँ से stock ऊपर चला जाएगा। उसके बाद आप बोलोगे कि जहाँ पे मैं बेच देता हूँ वहीं से stock ऊपर चला जाता है, क्योंकि आपकी गलती होती है कि आप सही लेवल पे एंट्री नहीं करते हो, उसकी वजह से ऐसा होता है। तो वो आपको ध्यान में रखना है, आपका फाइनल स्टॉप लॉस है तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, इसके आसपास stock को आने देना है, उसके बाद अपने एंट्री करेंगे। तो अभी 1435 है तो stock को छोड़ देना है, कुछ भी नहीं करना, वॉच लिस्ट में सिर्फ लगा के रखना है और आप अलर्ट भी लगा सकते हो 1380 के आसपास। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि कल ही आएगा, 1380 कल आए परसों आए, जब भी आए दो चार पाँच दिन के बाद, तब आपको इसमें एंट्री करनी है 1380 के आसपास। 1315 का आपका स्टॉप लॉस होगा, 1500 के टारगेट वन वीक लग सकता है, लेकिन आराम से stock दिखा सकता है। स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में stock है तो यहाँ से बाउंस बैक आ सकता है। stock का नाम है bectorfood, जो वेट एंड वॉच करना है, उसके बाद ही आपको पोजीशन बनानी है। अभी गाइज मैं आपको चौथा और आखिरी stock बताऊंगा जिसका नाम है UPL.
तो गाइज आपको याद होगा आपने फ्राइडे को भी ये stock को दिया था UPL को फोर, यहाँ पे फोर सॉरी फाइव फोर्टी सिक्स के ऊपर बाय बोला था, लेकिन फ्राइडे को कॉल एक्टिव नहीं हुआ था, लेकिन आज देखोगे तो कॉल एक्टिव हो गया था। तो अगर किसी ने भी एंट्री नहीं ली तो अभी फिर से एंट्री कर सकते हो। UPL बहुत अच्छा है, मैंने आपको बोला था सेक्टर ऑफ द मंथ रह सकता है। तो ये सेक्टर के सारे stock देखोगे तो आज UPL एग्रोकेमिकल की बात कर रहा हूँ, UPL देखो, रैलिस इंडिया देखो, सुमिटोमो केमिकल देखो, सारे stock बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। तो ये सारे stock में यानी कि पूरे सेक्टर में अच्छी रैली आ सकती है। तो अभी UPL सबसे बेस्ट पिक है क्योंकि स्टॉप लॉस नज़दीक आ रहा है। तो यहाँ पे आपका सपोर्ट था, सपोर्ट उसका यहाँ पे भी था, सपोर्ट ब्रेकडाउन हो गया। तो अभी ये पूरा रिजेक्शन का काम करेगा। यहाँ पे भी stock ने रिजेक्शन लिया है, लेकिन अभी फाइनली देखोगे तो ऊपर अच्छे से क्लोज भी दिया है। तो ये अच्छा साइन है कि stock ऊपर जाने के लिए रेडी है। लेकिन आपको करना क्या है, ये फाइनल स्टॉप लॉस तो यही रहेगा क्योंकि अभी ये डिमांड जोन बन गया है। तो आप यहाँ पे भी एंट्री कर सकते हो, अगर गिरते हैं तब भी एंट्री कर सकते हो, कोई भी लेवल पे एंट्री कर सकते हो, लेकिन आपका सबका स्टॉप लॉस आएगा पाँच सौ सत्ताईस। पाँच सौ सत्ताईस का आपका स्टॉप लॉस आएगा। कल ओपन प्राइस पे ही बाय कर सकते हो। अगर किसी ने फ्राइडे के लेवल के हिसाब से 546 पे बाय कर लिया है तो वही वो होल्ड रख सकते हो, स्टॉप लॉस तो उनका भी सेम आएगा। अप साइड में 580 के टारगेट एक से तीन दिन में UPL दिखा सकता है। तो ये अपना कौन सा stock हो गया, चौथा stock हो गया जिसमें अच्छी रैली आ सकती है। आपको आराम से इसमें पोजीशन बनानी ओपन प्राइस पे। तो मैंने आपको टोटल चार stock बता दिए। granules में आपको कंडीशनल बाइंग करनी है, जुबिलेंट में भी कंडीशनल बाइंग करनी है, bectorfood एक ऐसा stock है जो गिरावट में बाई करना है और UPL को भी ओपन प्राइस पे ही बाई करना है। तो गाइज आज की वीडियो में इतने ही था। वीडियो अच्छा लगा तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करके जाना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। कुछ भी डाउट हो तो क्या करना है, कमेंट करके पूछना है, आंसर देने का ट्राई करूंगा guys. Thank you very much, bye bye, take care. Please guys video को लाइक करके जाना। Thank you, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।